hello friends, PM Kisan Yojana में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, मैं आज आपसे बात करने वाला हूं जो प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना है उसमें जो आपके लिए इंस्टॉलमेंट मिल रही थी, फर्स्ट सेकंड इंस्टॉलमेंट, जिनको कोई भी परेशानी नहीं आ रही थी, जिन किसान भाइयों को छः इंस्टॉलमेंट तक मिल गई हैं, अब उनके लिए बहुत बुरी खबर है, क्योंकि उन्होंने अगर अपना आधार कार्ड वेरीफाई नहीं कराया तो आपका जो छठी जो सातवीं किस्त है वो उसका पैसा आपके अकाउंट में नहीं आएगा। तो आपको जो अपना आधार कार्ड है उसको वेरीफाई कराना पड़ेगा। और जिन जिन किसान भाइयों को छठी किस्त मिल गई है तो उनको अब अगर अपना आधार कार्ड वेरीफाई नहीं कराएंगे तो उनको सातवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। तो सभी भाई इस वीडियो को ज़रूर देखें और लास्ट तक देखें, कट करके देखेंगे तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, नहीं तो बाद में आपको पछताना भी यहाँ पे पड़ सकता है। तो ये सभी किसानों के लिए बड़ी खबर है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो को और ले चलता हूँ आपको स्क्रीन पर और दिखाता हूँ कि किस प्रकार से ये सारा कुछ अपडेट कहाँ पे आया है। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राजू गंगवार, आप देख रहे हैं पीएम किसान योजना चैनल। अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे अगर मैं कोई भी वीडियो यहाँ पे डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो मैं स्टार्ट करता हूँ और ले चलता हूँ आपके लिए स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको डाल देना है P M Kisan dot N I C dot in. जैसे ही इसको आप डालेंगे तो देखिए कुछ इस तरीका का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। मैन्युफैक्चर स्टेटस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और जो पीएम किसान हेल्पलाइन नंबर आप देख रहे हैं यहाँ से आप ये कर सकते हैं। ये भी बड़ा अपडेट आ गया है। उसके बाद में किसान भाइयों आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, देखिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना पीएम किसान वेबसाइट ऑफ, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। उसके बाद में आपको किसान भाइयों यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पीएम किसान सम्मान निधि योजना स्टेटस ऑनलाइन यूपी गन्ना, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। देख लेना वेबसाइट, यही वाली वेबसाइट पे आपको जाना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए थोड़ा सा लोड लेगी और ओपन ही यहाँ पे हो जाएगी। देखिए ओपन अभी हो रही है। तो देखिए हम आ चुके हैं इस वेबसाइट पे माई किसान पे। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आपके सामने आ रहा है किसान सम्मान निधि योजना का आवेदन कैसे करें। तो अभी घबराइए मत, मैं आपको जो मैंने आपको बताया था, जो थंबनेल में दिखाया है वो सारा कुछ आपको यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। तो देखिए मैं आपको पहले शुरू से बता देता हूँ। यदि आपने केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई प्रधानमंत्री सम्मान योजना में आवेदन किया है या करना चाहते हैं तो आपका आवेदन कैसे करेंगे, उसको नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर आप ऑनलाइन करवा सकते हैं। तो ये देखिए आप, उसमें आपको डॉक्यूमेंट की क्या आवश्यकता पड़ेगी। यहाँ पे देखिए खसरा खतौनी की नकल, credit card, debit card, passbook और जो आपका आधार कार्ड, ठीक है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे भी इन्होंने लिख के दे दिया है प्रधानमंत्री आवेदन फॉर्म नंबर कैसे सुधारें। तो यहाँ पे ये सारा कुछ दिया हुआ है, इसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया इस वेबसाइट पर आप आकर। उसके बाद में हम बात करते हैं आधार कार्ड के बारे में। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, आवेदन करते समय अगर आपने गलत खाता नंबर दर्ज कर दिया है तो अब आप किसान जनसेवा केंद्र यानी सीएससी से अपना बैंक अकाउंट सही करवा सकते हैं। पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ पाने के लिए आधार कार्ड का खाता नंबर से लिंक होना ज़रूरी है। वर्तमान में इस योजना का लाभ पाने के लिए आधार कार्ड बैंक से लिंक होना ज़रूरी है। उसके बाद में देखिए किसान भाइयों, यहाँ पे इन्होंने दे दिया है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना यानी स्कीम के तहत सालाना छः हज़ार रुपये का लाभ लेना चाहते हैं तो आपका आधार कार्ड वेरीफाई के लिए तैयार हो जाइए। देखिए यहाँ पे दे रहे हैं ये, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, देखो फिर से पढ़ के सुना देता हूँ। प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना निधि के स्कीम के तहत सालाना छः हज़ार रुपये का लाभ लेना चाहते हैं तो आधार कार्ड वेरिफिकेशन के लिए तैयार हो जाइए। ठीक है, जम्मू कश्मीर, आसाम और मेघालय के किसानों को पीएम किसान स्कीम का फ़ायदा लेने के लिए 31 मार्च 2021 तक हाल में आधार कार्ड लिंक करवाना होगा, वरना पैसा मिलना बंद हो जाएगा। शेष राज्यों में 1 दिसंबर 2019 से आधार कार्ड को लिंक करवाना यानी आधार कार्ड का अनिवार्य कर दिया गया है। उसके बाद में देखिए मैं और आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए इस प्रकार से है। और फिर यहाँ पे देख रहे हैं ये पीएम किसान सम्मान निधि योजना इसे सर कैसे चेक करें, तो यहाँ से आपने ये तो आपको पता ही होगा, बट आप यहाँ पे मैंने जो आपको बताया है इसको आप थोड़ा सा गौर कीजिए। अभी ये आसाम, मेघालय और इनके किसानों के लिए यहाँ पे चल रहा है इकतीस मार्च 2021 तक हाल में हो जाना चाहिए, नहीं होगा तो आपको ये जो पैसा मैं आपको बता रहा हूँ दो हज़ार रुपये नहीं मिलेगा। तो किसान भाइयों हम थोड़ा सा नीचे की ओर आ जाते हैं, नीचे की ओर आ जाते हैं और नीचे की ओर आते हैं। देखिए यहाँ पे आप ये सारा कुछ पढ़ लेना अगर आप पढ़ना चाहें तो इसको। उसके बाद में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है पीएम किसान सम्मान निधि योजना बेनिफिशरी लिस्ट। तो आप अगर लिस्ट देखना चाहें तो यहाँ पे जो आपके सामने ये वेबसाइट दिख रही है नीचे की ओर, ऊपर से आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख रही है ये बेनिफिशरी, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है पीएम किसान बेनिफिशरी स्टेटस, पीएम किसान सम्मान निधि योजना बेनिफिशरी लिस्ट। तो किसान भाइयों मैंने आपको बताया था कि देखिए यहाँ पे, उसके बाद में यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है बेनिफिशरी पे। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो देखिए थोड़ा सा लोडिंग लेगा और ये अभी ओपन हो जाएगा।
तो देखिए किसान भाइयों, अभी किसान भाइयों कुछ इस तरीका का इंटरफेस आ जाएगा। थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे अपनी स्टेट आपको सेलेक्ट कर लेनी है, जो आपकी स्टेट है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपके लिए दिखा देता हूँ, जो भी आपकी स्टेट है सारी स्टेटें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो देखिए मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो उत्तर प्रदेश यहाँ पे ले लेता हूँ। उसके बाद ये थोड़ी देर घूमेगा, उसके बाद में आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जो आपकी है वो आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे चूज़ कर लेनी है। डिस्ट्रिक्ट को चूज़ करने के बाद में देखिए अभी थोड़ी देर घूमेगा ये। तो देखिए उसके बाद में आपके लिए यहाँ पे जो आपकी तहसील रहती है वो आपको यहाँ पे तहसील चूज़ कर लेनी है। तो देखिए तहसील को यहाँ पे चूज़ करने के बाद में फिर आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अभी ये थोड़ा सा घूम रहा है, थोड़ा सा में फ्रेंड्स आपके लिए यहाँ पे विलेज को चूज़ कर लेना है। जो भी आप जिस विलेज से हैं तो उस विलेज को मतलब गांव को चूज़ कर लेना। उसके बाद में देखिए जनरेट रिपोर्ट, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो कुछ देर ये घूमेगा और घूमने के बाद में यहाँ पे जो आपकी गांव का नाम होगा वो सारा कुछ यहाँ पे अभी दिखा देगा। तो किसान भाइयों देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे सारा कुछ आपको यहाँ पे फिल कर देना है, अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक और विलेज, और जो जनरेट की रिपोर्ट पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं आपके गांव के नाम, जो आपके नाम हैं वो सारे नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे आपको फादर वो सॉरी फार्मर नेम मिल जाता है, एस आर नंबर मिल जाता है, उसके बाद में आपको यहाँ पे जेंडर मिल जाता है कि फीमेल है और फीमेल है, सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। देखिए काफ़ी सारी यहाँ पे लिस्टें देखने को मिल जाती हैं, एक से छः लिस्टें हैं। अगर छः पे भी क्लिक करेंगे तो यहाँ से इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं। तो देखिए अभी ये थोड़ा सा घूम रहा है, उसके बाद में ये नए पेज पे आपको ले जाएगा। तो फ्रेंड्स आप इस प्रकार से आप चेक भी कर सकते हैं। तो किसान भाइयों मैं आप थोड़ा बैक आ जाता हूँ और आगे का प्रोसेस आपको समझा देता हूँ। तो अगर आप चेक करना चाहें तो यहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं। उसके बाद में नीचे की ओर हम थोड़ा और आ जाते हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है पीएम किसान सम्मान निधि योजना ऑनलाइन चेक करें। तो ये तो आप कर ही लेते होंगे, आपको पता ही होगा इसका चेक करने के लिए। हेल्पलाइन नंबर मैंने आपको बता ही दिए हैं, यहाँ से आप हेल्पलाइन नंबर है जो उसको आप यहाँ से देख सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में किसान भाइयों इतना ही था, बाकी तो और कोई नई सूचना नहीं आई है। बाकी आपसे मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिए। बाकी जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।